Hello my dear students, welcome to AmS Chemistry. तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 54 और उसका सॉल्यूशन। तो अभी तक आपने ये क्वेश्चन नहीं देखा है और उसे सॉल्व नहीं किया है तो आप वीडियो को पॉज कर दीजिएगा और क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। उसके बाद फिर से हम इसका सॉल्यूशन स्टार्ट कर देते हैं। तो चलो देखते हैं इसका सॉल्यूशन। अब देखो एरो पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक रिएजेंट दिया हुआ है C H two I two plus E T two Z N. अब देखो ये जो C H two I two है प्लस ये जो E T two Z N है, इससे क्या बनेगा, ठीक है। तो यहाँ से देखो इथाइल आयोडाइड जो है वो चला जाएगा, इथाइल आयोडाइड यहाँ से चला जाएगा और एक यहाँ पे रिएजेंट बनेगा वो है सी एच टू आई और यहाँ पे जेड एन ई टी। ओके, अब देखो इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, यहाँ पे है सी एच टू आई और यहाँ पे कार्बन पे निगेटिव चार्ज और जेड एन ई टी। ओके, क्योंकि कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है, ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं यहाँ पे दोनों वो कार्बन पे ही रहेंगे, ठीक है। तो इसे भी आप इस तरह से लिख सकते हो। अब उसके बाद देखो ये जो कार्बन सेंटर है वो इलेक्ट्रोफाइल की तरह भी एक्ट करेगा और न्यूक्लियोफाइल की तरह भी एक्ट करने वाला है, ठीक है। तो सबसे पहले देखो क्या होगा, इस पे इलेक्ट्रोफिलिक अटैक होगा इस कार्बन पे, पे, उसके बाद ये आयोडीन जो है यहाँ से चला जाएगा, ठीक है। तो अभी हमें क्या देखना है, कोई एक न्यूक्लियोफाइल देखना है जो कि क्या करेगा, इस कार्बन पे अटैक करने वाला है। तो जैसे कि आप इस रिएक्टेंट में देख सकते हो यहाँ पे तीन न्यूक्लियोफिलिक सेंटर प्रेजेंट है। देखो यहाँ पे ये पाई बॉन्ड भी न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करता है, ये पाई बॉन्ड भी न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करता है। अगर ये जो रिएजेंट बना हुआ ये इस पाई बॉन्ड पे रिएक्ट करता है तो यहाँ पे एक रिएक्शन होती है, वो होती है Simmons Smith reaction, Simmons Smith reaction, और यहाँ पे साइक्लोप्रोपेन रिंग का फॉर्मेशन होता है अक्रॉस डबल बॉन्ड। ओके, पर इस रिएक्शन में ऐसे नहीं होगा क्योंकि ये जो पाई बॉन्ड है वो न्यूक्लियोफिलिक तो है पर इससे ज़्यादा न्यूक्लियोफिलिक है ये सल्फर की लोन पेयर, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो न्यूक्लियोफिलिक होगा वही अटैक करेगा <laughs> इस रिएजेंट पे। जैसे कि ये न्यूक्लियोफिलिक न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करेगा और इस कार्बन पे अटैक करेगा और यहाँ से आयोडीन चला जाएगा, ठीक है। तो जो भी इसका अभी प्रोडक्ट बनता है वो मैं यहाँ पे बना देता हूँ। अब देखो यहाँ पे डबल बॉन्ड था, यहाँ पे मिथाइल है, एस पी एच, और यहाँ पे बन चुका है सी एच टू, और मैं बस यहाँ पे सी एच टू माइनस लिखता हूँ, इसे मैं अभी नहीं लिखता हूँ, ठीक है, पर वो भी यहाँ पे प्रेजेंट है। उसके बाद यहाँ पे जो कुछ है उसे लिख देते हैं, ये यहाँ पे है। ओके, अब देखो जो कि इस कार्बन पे नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पे और एक रिएक्शन होने वाली है जो कि है सिग्माट्रोपिक रीअरेंजमेंट रिएक्शन। अब देखो वन यहाँ पे, यहाँ पे टू, उसके बाद वन टू थ्री, तो यहाँ पे जो है वो रिएक्शन होगी two three sigmatropic rearrangement, sigmatropic rearrangement जो कि एक पेरिसाइक्लिक की रिएक्शन है और हम इसे पेरिसाइक्लिक में पढ़ते हैं। ओके, तो ये रिएक्शन होने के बाद देखो ये जो नेगेटिव चार्ज है ये अटैक करेगा, इस कार्बन पे जाएगा, ये डबल बॉन्ड शिफ्ट होगा यहाँ पे, और इस सल्फर पे ऑलरेडी पॉजिटिव चार्ज था क्योंकि सल्फर ने लोन पेयर डोनेट किए हुए थे, ठीक है, तो ये यहाँ से इस तरह से स्टेबल हो जाएगा। ओके, अब इसका जो प्रोडक्ट है वो हम यहाँ पे लिखते हैं। अब देखो इस पोजीशन पे क्या अटैच हुआ है, सी एच टू, उसके बाद यहाँ पे है एस और यहाँ पे है पी एच और डबल बॉन्ड शिफ्ट हो चुका है यहाँ पे। तो अगर यहाँ पे हम स्टीरियोकेमिस्ट्री की बात करें तो देखो ये एस पी एच जो ग्रुप है वो एक्चुअल में था बिलो दी प्लेन, ओके, ये था बिलो दी प्लेन, तो ये जब अटैक करेगा तो सेम साइड से ही यहाँ पे इस पोजीशन पे जाने वाला है, ठीक है। तो अगर ये बिलो दी प्लेन है तो यहाँ पे भी बिलो दी प्लेन ही होगा, अगर अगर अबोव दी प्लेन है तो उसी साइड से वो वहाँ पे अटैच होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी जो स्टीरियोकेमिस्ट्री है वो आप इस तरह से इंडिकेट कर सकते हो, ठीक है। अब उसके बाद देखो, उसके बाद देखो ये आपका प्रोडक्ट बन चुका है इस रिएक्शन का, ठीक है। अब बस आपको क्या करना है, यहाँ पे जो चार ऑप्शन है इसमें से एक ऑप्शन आपको मैच करना है, और आप देख सकते हो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो इसके लिए करेक्ट होने वाला है, ठीक है। ऑप्शन ए में देखो यहाँ पे स्टीरियोकेमिस्ट्री गलत है, ठीक है। यहाँ पे ये जो ग्रुप है वो अबोव दी प्लेन है और जो कि हमारे प्रोडक्ट में वो बिलो दी प्लेन होने वाला है, ओके। और यहाँ पे देखो इसने यहाँ पे सिमन स्मिथ रिएक्शन किया हुआ है, साइक्लोप्रोपेन का फॉर्मेशन किया है, और साइक्लोप्रोपेन का फॉर्मेशन यहाँ पे हो सकता था कब, अगर ये एस पी एच ग्रुप यहाँ पे नहीं होता तो यहाँ पे सिमन स्मिथ रिएक्शन होती। तो सबसे पहले आपको देखना है जब भी ये रिएजेंट आपको मिलेगा तो आपको देखना है कि यहाँ पे, यहाँ पे क्या होगा, न्यूक्लियोफिलिक सेंटर क्या है और कौन सा न्यूक्लियोफिलिक सेंटर इसके साथ रिएक्ट करेगा। ओके, तो, तो हम यहीं पे रुकते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Thank you.